मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, आप सबको जय मसीह की। Everything my Jesus YouTube channel में आप सबका स्वागत है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम में आशीषित और आनंदित होंगे। तो दोस्तों, आज एक नए विषय पे बातचीत करने के लिए फिर मैं आपके बीच में आया हूं, जो आज हम बाइबल से सीखेंगे कि बाइबल हमें क्या कहती है। तो आज का जो हमारा विषय है वो विषय है आत्मिक युद्ध के हथियार क्या हैं। आत्मिक युद्ध के हथियार के बारे में आज हम सब सीखेंगे कि बाइबल हमें क्या कहती है और बाइबल हमें आत्मिक युद्ध को लड़ने के लिए कौन सा हथियार हमें दिया है। तो आगे को देर न करते हुए हम बाइबल के वचन में देखेंगे। उससे पहले आपसे हम विनती करते हैं कि मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, आप सब इस वीडियो को पूरा देखें ताकि पूरा समझ में आए और अच्छे रीति से हम जान सके कि परमेश्वर ने हम सबको लड़ाई लड़ने के लिए कौन सा हथियार दिया है जो आत्मिकता लड़ाई लड़ सकते हैं और उसमें है जो हमें सुरक्षा मिल सकता है। आत्मिक सुरक्षा के लिए हमें कौन सा है जो हथियार प्रभु ने दिया है। तो आइए आगे को देर न करते हुए हम प्रभु के वचन में देखते हैं कि प्रभु का वचन हमें क्या बताता है। तो हम लोग वचन में देखेंगे इफिसियों के पुस्तक अध्याय छः के दस से लेकर के हम लोग देखेंगे कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है और वो उन्नीस पद तक देखेंगे कि आज वो आत्मिक युद्ध के बारे में परमेश्वर का वचन हम सबको क्या कहता है। तो वचन दस में कहता है, इसलिए प्रभु में और उसके शक्ति के प्रभाव में बलवंत बनो। ग्यारह में कहता है, परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़ा रह सको। बारह में कहता है, क्योंकि हमारा यह मल्लयुद्ध लहू और मांस से नहीं परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से है और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्ट की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। और तेरह पद में कहता है, इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब पूरा करके स्थिर रह सको। चौदह में कहता है, इसलिए सत्य से अपनी कमर कसकर और धार्मिकता की झिलम पहनकर। और पंद्रह में कहता है, और अपने पाँव में मेल का सुसमाचार की तैयारी के जूते पहनकर। सोलह में कहता है, और इन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो, जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको। और सत्रह में कहता है कि और उद्धार का टोप और आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो। अठारह में कहता है, हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो और इसलिए जागते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनती किया करो। और उन्नीस में अंतिम वचन में कहता है, मेरे प्यारे दोस्तों, और मेरे लिए भी कि मुझे बोलने के समय ऐसे प्रबल वचन दिया जाए कि मैं साहस के साथ सुसमाचार का भेद बता सकूं। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, यहाँ पे हम देखते हैं कि परमेश्वर का हथियार हम सबको क्या मिला है, क्योंकि चौदह पद से देखते हैं और चौदह पद से स्पष्ट कहता है कि हमें है जी क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है। तो उसी में से मैंने पॉइंट कुछ निकाला है जो हम इस तरह से हम सीख सकते हैं। तो उसमें हम देखते हैं चौदह पद से देखते हैं कि सबसे पहला पॉइंट है कि सत्य से कमर कस कर करके हमें सत्यता का जीवन जीना है। जो प्रभु ने बोला है कि जैसे हमारा प्रभु पवित्र है वैसे हमारा पवित्रता का जीवन और सच्चाई का जीवन जीना चाहिए। दूसरा उसमें हम पॉइंट निकालें धार्मिकता का झिलम पहन करके, और हमें वो कार्य करना है जो लोगों को नज़र में धार्मिक काम हो, लोगों को नज़र में, परमेश्वर के पिता के नज़र में कि नहीं हम अच्छे काम करें ना कि बुरे काम करें। और तीसरा पॉइंट हमने निकाला है कि पाँवों में मेल के सुसमाचार के तैयारी के जूते पहन करके, यानी हमारा उद्देश्य वही हो जो परमेश्वर के सुसमाचार के लिए, परमेश्वर के बारे में और परमेश्वर के वचन के लोगों तक पहुंचाना है, लोगों तक के ले जाना है, सच्चाई को लोगों तक बताना है ताकि लोग है जो सत्य को जान सके। और चौथा पॉइंट हमने निकाला है विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहना, जिससे दुष्ट की जलते हुए सब तीरों को बुझा सको। और हमें स्थिरता के साथ रहना है मेरे प्यारे दोस्तों, न कि है जे तुरंत उब जाना है, तुरंत है जे हम लोग क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। लेकिन यहाँ वचन कहता है कि विश्वास की ढाल लेकर के, यानी एक ऐसा विश्वास हमें लेना है, ढाल मतलब रोकने वाला, ऐसा हमारा विश्वास हो कि कुछ भी ऐसा मेरे ऊपर तीर या दुष्ट का कुछ भी प्रभाव आए तो उसे है जो उस विश्वास की ढाल से उसे रोक सके और उस तीर को, जलते हुए तीरों को जो उसका जो मंशा है उसे है जो हम बुझा सके। पांचवा पॉइंट है कि उद्धार का टोप और आत्मा का तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो। और हम सबको हमेशा है जे उद्धार का टोप जो हमारा यीशु मसीह उद्धार करता है और आत्मा का तलवार जो हमें प्रभु ने दिया है, पवित्र आत्मा दिया है, और वो वचन जो वचन हम सब सुनते हैं, क्योंकि वचन ही हम सबको छुटकारा देता है, वचन ही हम आप हम सबको सुरक्षा करता है। तो इसलिए मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, यहाँ पांच पॉइंट में बहुत महत्वपूर्ण है उद्धार का टोप और आत्मा का तलवार जो परमेश्वर का वचन है, हमेशा हम सबको लेकर के उस आत्मिक युद्ध को जीत सकते हैं। छठा पॉइंट है हर समय आत्मा में प्रार्थना और विनती का करते रहो। हम सबको हमेशा है जे आत्मा में है जे विनती प्रार्थना करते रहना है, आत्मिक जीवन में आगे बढ़ते रहना है, हमें बाइबल पढ़ते रहना है, परमेश्वर के वचन को मनन करते रहना है, ताकि हम हर समय है जे परमेश्वर का वचन अपने मन और हृदय में हमेशा है जे रख छोड़े, ताकि जो भी हमारा जिस समय हमारा वो परिस्थिति आए उस समय हम अपने प्रभु के वचन से उससे वार करें, प्रभु के वचन से हम उसे जवाब दें। जैसे हमारा प्रभु यीशु मसीह भी, उनकी जब परीक्षा हो रहा था तो उनको जो तीन को परीक्षा लिया गया तो यीशु मसीह ने वो वचन से ही शैतान को जवाब दिया। लिखा है, मनुष्य केवल रोटी से जीवित नहीं रहेगा, परमेश्वर के हर एक वचन से जीवित रहेगा। इस प्रकार से मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, हम सबको भी वो वचन को हमेशा जो लेना होगा। वो वचन को हमेशा हम सबको हृदय और मन में हमेशा बसा के रखना होगा, ताकि वैसे घड़ी और वैसे समय आए तो उस समय शैतान को हम वचन से जवाब दे सके। और छठा पॉइंट है, हर समय आत्मा में हम सबको प्रार्थना भी करते रहना है। मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, जब प्रार्थना करते रहेंगे तभी है जो हम मजबूत हो सकते हैं और प्रभु को उपस्थिति में चल सकते हैं। अब सबसे लास्ट है जो सातवां पॉइंट है, सब प्रभु के लोगों के लिए भी प्रार्थना करते रहना। और हम सब का या अपने लिए ही नहीं, हम सब एक दूसरे के लिए भी प्रार्थना करें, क्योंकि प्रभु बोला है एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, हम भी आपसे एक निवेदन करते हैं कि आप मेरे लिए भी प्रार्थना किया करें, ताकि हम आपके जो भी प्रभु का जानकारी हमारे पास आए, जो भी प्रभु का हमारे पास संदेश आए, जो आप तक हम पहुंचा सके। प्रभु हमें नए नए बुद्धि और ज्ञान दे, प्रभु हमें आत्मिकता में और ज्ञान बुद्धि दे, ताकि वो हम आप तक पहुंचा सके और आप लोग है जे आशीषित और आनंदित हो सके। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, हम आशा करते हैं कि आज आपने ये नई जानकारी को सुन करके, जो हम सब के लिए ये आत्मिक युद्ध लड़ाई लड़ने से हम लोगों को ये सुरक्षा के लिए हथियार है, ये है जो हम आप सब ने, हम सब ने जाना कि प्रभु ने हम सबको क्या क्या कहा है। प्रभु ने बोला है कि हमें हमेशा है जो वचन को लेकर के रहना है और कमर कस करके रहना है, टोप पहन करके, झिलम पहन करके रहना है। इस तरह से हमें हमेशा है जे मजबूत होके रहेंगे तो आत्मिक लड़ाई को, आत्मिक युद्ध को जरूर है जी यीशु मसीह के नाम से जीतेंगे। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, आप सबको धन्यवाद करते हैं वीडियो में बने रहने के लिए, अंत तक देखने के लिए। हम आशा करते हैं कि प्रभु आप इस वचन से आप सबसे ज़रूर बातचीत किए हैं। तो प्रभु आप सबको बहुत बहुत आशीष करे। आप सबको जय मसीह की। God bless you.